आज गुजरात भर में जो COVID-19 की जो परिस्तिती है इस प्रकार से है कि कल के पत्रकार परिशत के बाद हमारे यहां दो पॉजिटिव केसिज आए हैं और कल जो लास्ट में एक केस पॉजिटिव आया था उस सब को गिंती करते हुए आज पूरे गुजरात में 73 यानि के तोहत्तर केस हमारे पॉजिटिव हुए है इसमें से दो केस ऐसे हैं कि जिनको वेंटिलेटरी केर की जरूरत है यानि दो मरीज इसमें ऐसे हैं कि जो थोड़े क्रिटिकल है से कहा जाता है बाकी सब स्टेबल हैं और आज अच्छी खबर ये भी है कि पांच ऐसे हमारे पेशिंस कि जो पॉजिटिव थे ट्रीट्मेंट जिन्होंने लिया था डिस्चार्ज होके भी वापस घर गए हैं और इसमें से भी एक अच्छी समाचार ये है कि सामान्यता है एक मान्यता होती है कि जो बुजूर्ग हैं बड़ी उमर के हैं जिनको और भी को मॉर्बिट और कोई बीमारियां हो जैसे डियाबिटीज, ब्लद प्रेशर, स्ट्रोक, कैंसर, हार्ट प्रॉब्लम्स वगएरा ऐसे माना जाता है कि उनका ठीक होना थोड़ा और कठिन है लेकिन आज जो हमारे पांच लोग ठीक होके गए हैं उसमें से तीन लोग 60 प्लस की उमर के हैं जैसे एक अमदाबाद के पुरुष, 61 वर्ष के हैं जो बिलकुल नेगिटिव दो बार उनका टेस्ट हो चुका है प्रॉपर प्रोटोकॉल के हिसाब से अब घर लोटके जा रहे हैं एक महिला अमदाबाद की 62 वर्ष की हैं, 62 यर्ज की और एक पुरुष अमदाबाद की जो 66 वर्ष की आयू है उनकी वो भी आज वापस ठीक होके जा रहे हैं और यह सब जहां तक वेंटिलेटर्ज यह सब पर्याक्त मात्रा में अभी है जैसे हमने कहा आज के दिन पर दो ही लोग वेंटिलेटरी कैर पर हैं और सरकार पूरे पूरे इसमें हमारे जो माननिये मुख्य मंत्री श्री है श्री विजय रूपानी साथ और वैसे ही हमारे जो मानिय डेप्यूटी सीम और हमारे हेल्थ मिनिस्टर भी है से मानिय नितिन पतेल साथ उन दोनों की अध्यक्षता में एक रोज शाम को एक हाई पावर मीटिंग भी होती है और इसमें जो जो निर्णे लेते हैं उसको तुर विजय रूपानी साथ के बरत हसते हुआ था इसका नमबर है 1100 यानि के 1100 और इस पर आप अगर फोन करेंगे तो 24 गंटे 24 बाई 7 MBBS के डॉक्टर्स हैं, MD Physicians, Clinical Psychologists, Psychiatrists ये सब उपलद हैं और इनको Tele Medicine, Tele Counseling, Tele Advice इस सब की सुविधा उसमें उपलद है आपके कुछ भी Questions हो, शंका हो तो आप पूछ सकते हैं नमस्कार झाल